हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो नाबार्ड की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आपके लिए एक और योजना ऐड करने जा रहे हैं। इसमें आज की योजना का नाम है प्रधानमंत्री किसान किसान सिंचाई योजना। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स, हम लोग के पास धीरे धीरे डेज कम होते जा रहे हैं और सिलेबस हम लोग का है और भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है। ठीक है, अब हम लोग को क्या करना है, सारी की सारी स्कीम्स कवर करनी है, इसलिए हम जो मेन पॉइंट्स हैं सिर्फ वही आप लोगों को बता रहे हैं कि कैसे कैसे और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या है प्रधानमंत्री किसान सिंचाई योजना। ठीक है, प्रधानमंत्री किस कृषि सिंचाई योजना मतलब इरिगेशन के ऊपर है। अब आपको ये नाम मिल गया सिंचाई। ठीक है, थोड़ा सा इसको ज़रा रिलेट कीजिएगा, सिंचाई का मतलब होता है इरिगेशन। तो ये योजना किसके लिए लगाई गई होगी? सस्टेनेबल वाटर के लिए, ताकि हम उसको कंजर्व कर सकें, और सोलर अप्लायंस के लिए, ताकि हम उनका प्रमोशन कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा उनका कृषि में यूज़ कर सकें, और फार्मर्स के लिए, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स के लिए, ताकि वो उसको बेटर तरीके से एब्जॉर्ब कर सके और एट लो कॉस्ट। तो ये थोड़ा बहुत इम्प्लीमेंटेशन आप लोगों को अपने दिमाग का भी करना पड़ता है कि जब कृषि सिंचाई योजना है तो आजकल क्या क्या चल रहा है सिंचाई से रिलेटेड और क्या क्या प्रोडक्ट हम लोग इसमें लगा सकते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं क्या है। सबसे पहले बात, ये दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार बीस तक लॉन्च हुई थी और उसके बाद क्या हुआ था, पाँच साल के लिए हमारी स्कीमें लॉन्च करी गई थी। दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार बीस तक ये स्कीम हम लोग की लॉन्च हुई थी, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। अब इसका ऑब्जेक्टिव देखते हैं, enhance recharge of aquifers and sustainable water conservation practices. अब देखिए, जैसे कि कहीं पे बारिश होती है, सारा का सारा पानी बह के नालियों में चला जाता है तो सब वेस्ट हो जाता है। तो इसमें क्या हुआ, ऐसी योजनाएं स्टार्ट करेंगे छोटी छोटी कि क्या हो गया, जो एक्विफायर्स है, जो तालाब हैं, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा भरने में मदद मिल सके। जब हमारी क्या होती है, रिचार्ज का मतलब होता है भरना, जब बारिश पड़ती है तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा हम उन एक्वाफायर्स को क्या कर सकें, रिचार्ज कर सकें, ताकि जब हमारा ड्रॉट हो या फिर सूखा हो या फिर समर का टाइम हो, हम लोग वहाँ से पानी का यूज़ कर सकें। ये होता है एक्वाफायर्स। और सस्टेनेबल वाटर कंजर्वेशन, इसका ये मतलब है कि हम लोग ऐसे सोलर पंप का यूज़ करें जो किससे चलें, सोलर पैनल से चलें। ऐसा नहीं है कि डीजल पेट्रोल का यूज़ करके या इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करके हम पंप चलाएँ। हम लोग ऐसे सोलर पंप यूज़ करेंगे जो सोलर पैनल के द्वारा आसानी से चल सके। इसलिए हमने कहा गया है sustainable water conservation practice. Recharge मतलब होता है भरना, किसको भर रहे हैं हम लोग, एक्वाफायर्स को, मतलब तालाब को, झीलों को, ताकि हम उस पानी को आगे यूज़ कर सकें। ये तो है इसका पहला ऑब्जेक्टिव। अब इसकी देखते हैं फीचर्स क्या क्या हैं। ठीक है, हम लोग पढ़ रहे हैं प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना दो हज़ार पंद्रह से लेके दो हज़ार बीस तक पाँच सालों के लिए फिलहाल ये लॉन्च करी गई थी, लेकिन अब इसका फिर से थोड़ा सा एनहांसमेंट हो गया है, फाइव ईयर्स के लिए लॉन्च करी गई थी दो हज़ार पंद्रह। ये सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए ध्यान रखना। अब क्या अब क्या देखते हैं, अब हम इसमें देखते हैं फीचर्स कि क्या क्या इसमें फीचर्स हैं। ठीक है, amalgamating four schemes into one. सबसे पहली बात है, चार बड़ी स्कीम को ये एक छोटी स्कीम्स में कवर कर रहा है। ठीक है, आपका उनको ये पूरा कराना नाम नहीं ध्यान रखना, एब्रीविएशन आप लोगों के लिए बहुत है। A I B P I W M P, O F W M और एन एफ एन एस, ठीक है। इन चार स्कीम्स को कवर करके एक पर्टिकुलर स्कीम बना रहे हैं हम लोग, जिसको कह रहे हैं हम लोग प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ध्यान रखना है, वो आपसे नाम नहीं पूछेगा कि किन किन चीज़ों का इंटीग्रेशन हो रहा है, बस ये पूछेगा कि कितनी परियोजनाओं को मिला के एक स्कीम बन रही है। तो आप लोगों का ऑप्शन याद होना चाहिए, चार स्कीमों को मिला के प्रधानमंत्री कृषि कृषि सिंचाई योजना को बन रही है, ठीक है। उसके बाद क्या है, long term irrigation fund has been instituted by NABARD. अब देखिए क्या कह रहा है वो, इनकम्प्लीट मेजर और मीडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए नाबार्ड ने फंड रिलीज करा है उन प्रोजेक्ट के लिए जो सबसे पहले कैसे हैं, या तो बहुत ही बड़े हैं या उनसे थोड़े छोटे हैं, मेजर और मीडियम इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट के लिए। ऐसे प्रोजेक्ट जो अभी चलते चलते रुक गए हैं, जिनका काम चलते चलते अभी रुक गया है, उनके लिए नाबार्ड ने एक फंड इनिशिएट करा है ताकि वो इरिगेशन से रिलेटेड प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सके, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद वो क्या कह रहा है, नेशनल स्टीयरिंग कमेटी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा चलाई गई थी, नेशनल स्टीयरिंग कमेटी। अब आपसे वो पूछेगा ऐसी कौन सी कमेटी है जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में पूरा का पूरा डेटा अपने पास रख रही है कि कौन से समय पे कौन सा काम हुआ। तो आपको ध्यान रखना है नेशनल स्टीयरिंग कमेटी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा जी लॉन्च कर, कर, करी गई थी इनिशिएट, वही इस पूरी की पूरी स्कीम का लोग लेखा जोखा रख रही है कि कौन सा काम कब हो रहा है। अब एक बार रिवाइज करते हैं। सबसे पहले प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना K S Y, P M K S Y, ठीक है, पाँच साल के लिए लॉन्च करी गई थी बेटा, दो हज़ार पंद्रह से लेके दो हज़ार बीस तक, फाइव इयर्स के लिए, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, एक्वाफायर्स जो होते हैं, जो तालाब झील झरने होते हैं, उनको जल्दी से जल्दी रिचार्ज करने के लिए ऐसी टेक्नोलॉजी लाना और सस्टेनेबल वाटर कंजर्वेशन का यूज़ करना। जैसे कि हम इरिगेशन में जो हम पंप यूज़ करते हैं उसको सोलर पैनल से द्वारा चलवाना, ऐसे पंप इनिशिएट करना जो सोलर पैनल से द्वारा आसानी से चल सके। और फीचर क्या था, ये एमलगमेटिंग फोर स्कीम, एमलगमेटिंग का मतलब होता है कि चार स्कीम को एक साथ कंबाइन करके बना दिया गया है। आपको बस ये याद रखना है कितनी स्कीम्स को कंबाइन करा था, तो चार स्कीम्स को कंबाइन करा था, ठीक है स्टूडेंट्स। और लॉन्ग टर्म इरिगेशन फंड, ज़्यादा लंबे समय तक चलने वाला फंड इनिशिएट करा है नाबार्ड ने, ताकि जो रुके हुए मीडियम और मेजर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंप्लीट करा जा सके। और national steering committee, national steering committee जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा इनिशिएट करी गई है, वो एक ऐसी कमेटी है जिसमें कुछ मेंबर्स हैं और वो इस पूरी स्कीम्स का लेखा जोखा रख रहे हैं कि कौन सा काम कब हो रहा है। तो बाकी हम लोग ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए नेक्स्ट स्कीम में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्कीम लाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ना करना ना भूलिए mocamboo को, और बेल आइकन को दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए mocamboo को। Thank you and have a nice day students.